सो ही नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक और नई वीडियो में स्वागत है। तो यहाँ पे यार काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग न्यूज़ आ रही है, काफ़ी बड़ी अपडेट यहाँ पे आ गई है। यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा गैलरी के ऊपर एक बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और बहुत ही अच्छी अपडेट यहाँ पे निकल के आ रही है। तो यहाँ पे यार फाइनली आपको यहाँ पे दिखाऊँ तो आप यहाँ पे देख पाओगे सेटिंग्स के अंदर आपको स्काई मोड के अंदर नया वाला जो आपने स्काई मोड देखा था जो कि MIUI 12 के अंदर I think आने वाला था, वो यहाँ पे रोल आउट होना शुरू हो गया है ऑफिशियली स्टेबल MIUI 11 के अंदर। तो चलिए आज के वीडियो में दिखाता हूं आपको ये क्या अपडेट किस तरीके से मिल जाती है, अगर आपके में नहीं आई है तो कैसे आप कर पाओगे इसी वीडियो में सब। तो उससे पहले अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर का बटन दबा के कर लो। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर जरूर से कर देना। यहाँ पे देख सकते हो ये है मेरे पास Redmi Note 8 Pro। इसके अंदर अभी रिसेंटली यार Android 10 की स्टेबल अपडेट रोल आउट हो गई है। और यहाँ पे आप देख सकते हो इसी के अंदर मैं अगर आपको यहाँ पे दिखाऊं गेट्स ऐप के अंदर जाके, और यहाँ पे आप देख पाओगे अपडेट हिस्ट्री में ये एक नई अपडेट देखने को मिलती है। यहाँ पे आप देख पाओगे मी गैलरी की 2.2.15.19 ग्लोबल अपडेट यहाँ पे ये देखने को आपको मिल जाएगी। और ये ऑटोमेटिकली यार सिस्टम अपडेटर ऐप में आई है, मैंने कोई APK से इसको अपडेट नहीं करा है। आप देख सकते हो 3 जून की लेटेस्ट अपडेट ये आपको देखने को मिलती है। व्हाट्स न्यू यहाँ पे आप देख लो तो लिखा हुआ मिल जाएगा added magic vintage editing function, और यहाँ पे कुछ बग्स वगैरह थे उनको भी रिमूव करा है। तो यहाँ पे आपको दिखा दूं, यहाँ पे गैलरी में अगर हम चलें तो सबसे पहले तो आपको कुछ इस तरीके का सिंपल इंटरफेस इसका देखने को मिल जाएगा। एल्बम्स का अब आप यहाँ पे देख सकते हो नए तरीके वाला इंटरफेस आ गया है, जहां पे नीचे आपको ट्रैश बिन का भी ऑप्शन मिल जाता है। तो इस तरीके से इसको यहाँ पे फुल टू चेंज कर दिया है। और यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे शॉर्टिंग वगैरह का भी ऑप्शन इसके अंदर अब ऑफिशियली देखने को मिल जाता है, जिसमें आप यहाँ पे शॉर्ट कर सकते हो कि आपका जो एल्बम हो वो किस तरीके से हो, इसका ऑप्शन इसके अंदर मिल जाता है। कॉलेज आप कोलाज बनाना चाहो तो उसका ऑप्शन मिल जाता है। एंड यहाँ पे आपको क्लिप का भी ऑप्शन मिल जाता है, जिसमें आप फोटोज को सेलेक्ट कर सकते हो कुछ ढेर सारी और उनकी एक वीडियो बना सकते हो। लेकिन यहाँ पे मेन चीज मुझे जो यहाँ पे अट्रैक्ट कर रही है वो है इसका यार, अगर आप यहाँ पे एडिटिंग वाले ऑप्शन में जाओगे और यहाँ पे फिल्टर्स में जाओगे तो देख पाओगे एक नया पूरा फिल्टर्स का यहाँ पे आपको सेक्शन मिल जाएगा, जिसमें काफी सारे नए नए फिल्टर्स देखने को मिलते हैं। विविड रोडियम वगैरह आपको मिल जाएगा, साइबर पंक वगैरह, एंड आपको एक मूवी का भी अलग से ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इसके अंदर भी काफी इंटरेस्टिंग फिल्टर यहाँ पे ऐड हुए हैं। अगर मैं आपको यहाँ पे एक पिक दिखाऊं जिसमें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, तो अगर मैं यहाँ पे नीचे लेके चलूं और आपको ये फिल्टर वाले में मूवी में ऑप्शन में सबसे पहला पोर्ट्रेट मोड वाला ऑप्शन मिलता है, जिसमें आपको यहाँ पे ध्यान होगा बहुत जल्दी ही ऑप्शन आया था जिसका कलर पॉप नाम था, अब इसको चेंज करके पोर्ट्रेट मोड में कर दिया है। बैकग्राउंड आप देख सकते हो ब्लैक एंड व्हाइट हो गया है, लेकिन जो सब्जेक्ट है वो कलर आपको देखने को मिलता है। तो ये इस तरीके से यहाँ पे आपको ये देखने को मिल जाता है। उसी के अलावा और भी कई सारे अलग अलग इफेक्ट्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। क्लासिक्स के अंदर भी आपको एक नए नए इफेक्ट्स काफी अच्छे अच्छे देखने को मिल जाते हैं, जिनको आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो और यूज कर पाओगे, जो कि एक काफी अच्छा ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलता है।
उसी के अलावा जो दूसरा ऑप्शन है वो है स्काई मोड का। तो स्काई मोड वाला ऑप्शन यार हमने देखा था, लीक हुआ था कि बहुत जल्दी आने वाला है और यहाँ पे ये अब ऑफिशियली स्टेबल आ गया है, जिसमें आप स्काई मोड के अंदर आपको दो नए मोड देखने को मिल जाते हैं, जिसमें एक स्टैटिक है, दूसरा डायनामिक देखने को मिलता है। स्टैटिक वाले में आप यहाँ पे सिंपली आप जैसे चेंज कर सकते थे स्काई को, वैसे आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो, लेकिन इसके अंदर और भी कई सारे आपको नए मोड देखने को मिल जाते हैं जो कि बहुत ही सुपर कूल यहाँ पे लगते हैं, जो कि स्काई का पूरा यार स्काई ही चेंज कर देते हैं, लेकिन बहुत ही अच्छे से काम करते हैं। देख सकते हो डिटेलिंग कितनी अच्छी इसके अंदर देखने को मिलती है। यहीं पे दूसरा मोड है आपको ये जो डायनामिक देखने को मिलता है, इसके अंदर या ये आपका लाइव जो स्टिल वॉलपेपर है वो वीडियो वॉलपेपर बन जाता है। जैसे यहां पे क्लाउड सेलेक्ट करा तो आप देख पाओगे कि आपको साउंड भी सुनाई दे रहा है और क्लाउड्स आपके ये चलते हुए आपको देखने को भी मिल रहे हैं। तो इसके अंदर और भी कई सारे अलग-अलग क्लाउड्स के ऑप्शन हैं, ट्विलाइट आप देख सकते हो, रेन वगैरह भी आप यहाँ पे देख सकते हो, आपको ये देखने को मिलेगी। अब रेन का ऐसा है कि यार आपके फोन पे आ गई है तो ये इस तरीके से दिखा रहा है, एंड आपको स्नो का भी ऑप्शन इसके अंदर देखने को मिल जाएगा, ट्विलाइट है और भी कई सारे अलग-अलग ऑप्शन इसके अंदर देखने को मिलते हैं, जो कि एक काफी दमदार लुक यहाँ पे आपको देता है स्काई मोड के अंदर, जो कि आपको इस नई अपडेट में देखने को मिल जाएगा। और ये ऑफिशियल अपडेट यहां पे आपको गेट ऐप के अंदर जाके देखने को मिल जाएगी। अगर आपको नहीं देखने को मिलती है तो मैंने आपको यार इसका APK का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जो कि ये आपको देखने को मिलता है। ग्लोबल APK है जो कि I think सभी के डिवाइस में चल जाना चाहिए, और लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आपको उस लिंक को यार क्रोम में ओपन करके डाउनलोड कर लेना है। देख सकते हो गैलरी का यहाँ पे 2.2.15.19 ग्लोबल वर्जन ये देखने को मिलता है। सिंपली आप टैप करोगे, आपके फोन के अंदर इंस्टॉल का ऑप्शन आएगा, आप इंस्टॉल कर लोगे। इसी तरीके से मैंने इसको इंस्टॉल कर लिया है अपने Redmi Note 9 Pro के अंदर। इसके अंदर फिलहाल मुझे ये अपडेट नहीं देखने को मिली थी, लेकिन मैंने इसको यहाँ पे इंस्टॉल कर लिया है। इसके अंदर आप यहाँ पे देख सकते हो इसमें भी ये स्काई वाले ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं, जो कि एक काफी अच्छा सिनेरियो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है, काफी अच्छा एडिटिंग फीचर देखने को मिलता है। फिलहाल इसके अंदर वीडियो एडिटिंग का कोई नया फीचर नहीं आया है, जिसका मैं वेट कर रहा हूं, और वो भी काफी जल्दी आ जाएगा मुझे ऐसा लगता है। तो फिलहाल तो ये आपको देखने को मिल जाता है MIUI 11 के अंदर ही, लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन में, जाके आप देख सकते हो इसको और यूज कर सकते हो। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज लाइक शेयर जरूर करिएगा, और इस वीडियो में इतना ही, मिलूंगा नई वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, see you in next video.